मंगलवार को तिलक नगट छेत्र स्थिप एक मिजी स्कूल में छटवी क्लास की बालिका के साथ उसकी टीचर ने मारपीट की और इसकेल फेक कर उसे घायल कर दिया जिससे बच्ची को गंभी चोटा आई है अब पुलिस मामने की जाच कर लेगी है कतना तिलक नगट छेत्र स्थिप श्रीकृष्ण पॉबलिक स्कूल की है जहाँ पर छटवी कक्षक में पढ़ने वाली चेरी चोहान के साथ उन्हें पहाने वाले टीचर ने अबद्र विवार किया और बच्ची के साथ मारपीट कर घायल कर दिया मामले में बच्ची के पिता अमर चोहान ने बताया कि इस मामले में उन्होंने स्कूल प्रबंदन और शिक्षा विवाग को भी शिकायदाच कर आई है साथ ही तिलक नगर थाने पर भी आविदन किया गया वही बच्ची के मुताबक टीचर क्लास में पढ़ने वाले बच्चों के साथ मारपीट कर रही थी इस दौरान उसे भी स्केल फेक कर खायल कर दिया मैं पूरी घटना के बाद स्कूल प्रबंदन में मामले में परदर डालने की कोशिश की गई है वही इस मामले में परजनों ने तिलक नगर थाने पहुँच कर आविदन दिया गये वही पुलिस ने शिकायद कर जाच करने की आदिश में दिये गये पहले भी कई स्कूलों में मालपीट की घटना सामने आई है विशेश कर छोटे बच्चों के साथ परन्तू उसके बाद भी शिक्षविवाग कोई कड़ी कारवाई टीचरों पर नहीं करता गए इसके फायदा टीचर जम कर उठाते गये और बेखाओफ होकर बच्चों के साथ मालपीट करते हैं कि इसके सर्में दोड़ा है तो मैं वहां जाकर देखता हूं तब कि इसके सबसे ब्लाट निकल रहा है उसको और में टुछ ब्रोक्रस लगा जिया उसके लिए उसके पुछा रही तो बच्चों के बच्चों को मारती करते हैं बोच दुने विवार करते हैं कि इसके सब्सक्राइब करते हैं कि इसमें पढ़ने लगती है कुमारी चेरी उसका कहना है कि आज करीब दस बजी के बात है जब अपके स्कूल में थी पढ़ाई कर रही थी खक्चा में उसके पास में जो लड़के बेठे हुए तो मस्ती कर रहे थे और राधा स्रीवास मेडम को पीरियट चल रहा था साइंस का पीरियट तो राधा मेडम ने वह बच्चों को इसके खिश के मारा जो उन लड़कों को नहां लगते हुए इस लड़की के सीर में लगा है सीर सामने सामने लगा हु झाल झाल